हैं ना कल अबने एंग्जाम्पल करें आज यह से कर रहे हैं इनने कैसे अपलाइ करते यहां पर है तो अरे को टू यह दिया हुआ है ले-स थ को है गला को सेटिस्फाई करता है हमें उस condition को follow करना है उसे मानना है उसके according इस में से element लेने हैं तो जैसे इसमें रख रख के देखेंगे देखो इन मैंसे कोई से रखना है जीरो आना चाहिए या इसे और थोड़ा सा हल करें तो इसे लिख सकते हैं 3x equal to y चाहिए ऐसे कर लो ठीक है है अब हम इसमें रखके देखते हैं देखो और सैट बनाएंगे और सैट चे अंदर हम कौन से element लेंगे तो एक्सके हैं एकर one रखते हैं है तो ऑल्स या ररको एक्सके वयूश का जाएगी थ्री तो यह इसके साथ prayer कर जाएगा या ऐसे रख लो एक्स की वेल्यू यहां रख लो तो वाई की वेल्यू क्या रखें कि जीरो आ जाए जो इस equation को satisfy करते हों कल भी हमने बताया थे कि हमने एक relation बनाया था वो राम लक्समन भरत सत्रूगन और उनकी माताओं के नाम के साथ में तो माताओं के साथ पेयर करने थे इसी तरह से वहां एक उसने condition बना दी कि उनकी माताओं के साथ उन्हें पेयर करना है यहां condition हमने लगा दी है कि ऐसे element लेने है कि 3x-y जीरो आना चाहिए अब तुम इस 13 को यहां रख के देखो तर्थải पेयर क्या रखें वाइक कामाण है चै ठीक है फिर अगर ना रखते हैं तो और और 15 इसमें है ही नहीं जब 15 फाइव महीं नहीं रखासके इससे जादा इसमें element आ ही नहीं सकते ठीक है ये हमारा होता है relation set इस तरह के से हम relation set निकालते हैं जो इसने आर हमसे बोल रख़ा था अब इसमें बनाते हैं domain, co domain और range वो क्या क्या होते है prant, domain prant जो पूछता है उसे बोलते हैं हम English में domain तो prant कौन से होते हैं जो इसके पहले number के element हैं ये domain होता है जो हमने लिए है ठीक है ना जो हमने लिए है तो लिए तो ये हैं जो निकल काया वो ने जो लिए हैं तो लिए कौन कौन से हैं 1 है 2 है 3 है 4 है 5 तो आई नहीं पाया था तो वो इसका domain نہیں है ठीक है तो यह तो हमारा होगा domain set फिर इसके बाद है range परीसर इसे हिंदी में लिखा है इसने परीसर और इसे लिखते है range इंगलीस में यह क्या होती है range है जो domain का element हमने लिया उसे रखने पर क्या आया ठीक है ना जो जो आ रहे हैं उन्हें लिख लेंगे तो थ्री आया सिक्स आया नाइन आया और ट्वैल यह हमारी रेंज होती है तो डोमें रेंज और को डोमें को डोमें बोलते हैं सहे प्रांथ को डोमें अच्छा तुमने एक पढ़ाय को का मतलब क्या है को जैसे को एक्टर मतलब सायक है ना जैसे उसमें सायक अभी नेता जैसे फिल्मों में प्रुसकार भी मिलते हैं तो एक्टर और को एक्टर तो उसी तरह से यहांसे को डोमें लिया है और कि इसको जो सपोर्ट करने वाला यही सारा सैट था हमारा ए तो यह कोड डोमेन हो जाता है सहे प्रांथ वन टू थ्री से लेकर फॉर्टीन तक यह हमारा code domain है इस परकार से निकालते हैं question तो इसे एक बार समझ लो अगर कोई दिक्कत हो तो बताओ तो देखो इसने जो set लिया है इसने elements कहां से लेने है यह पहले बता रखा है कि natural numbers है सारे elements तो natural numbers तो one से start हो जाएंगे one two three up to इसने limit को यह बताई नहीं कहीं तक ले लेंगे लेकिन अब जो इसने relation set बनाया है वो कैसे बनाया है relation set में इसने सर्थ लगाई है यह कि x का मान four से कम ही कम लेना है ठीक है और इस equation को satisfy करना होना चीए तो रखो अब जैसे y equal to x plus five है हम क्या लेंगे एक्स की वेल्यू पहले one लेंगे है तो one लेंगे तो y की वेल्यू क्या निकलेगी यहां रखो one six तो इसके साथ pair हो गया अगर two लेंगे तो seven आ गया three लेंगे तो आठ आ गया और four से कम लेना है इनकि four तो लेना ही नहीं है ठीक है अगर यह equal का निसान लगा देता तो हम लेते वहां तक भी तो यह relation set बन गया हमारा ठीक है और अब इसमें वह और सारी चीज़ भी हमें देखनी है डोमें बताओ डोमें क्या होगा डोमें जो मैं पहले नंबर के अलिमेंट लिये होते हैं वह हमारा डोमें है और यह सैट बनाते ध्यान रखना है कभी वैसे लगा दो ब्रैकिट का निसान डोमें हो गया फिर रेंज क्या होगी इसकी रेंज जाएगी six seven और eight रेंज होगी फिर को डोमें क्या हो गया वन इसमें हमें आर सैट जो है वो आर निकालना है इस तरह से बनाना है कि एक्स और वाई का जो डिफरेंस है ये एक्स और वाई इनका जो डिफरेंस है वो or number है तो बताओ पेर करो किस को किस के साथ करोगे एक को चार के साथ करेंगे क्योंकि इनका डिफ्रेंस होगा थ्री जो की ओर नमबर है फिर एक को च्छे के साथ भी कर लेंगे और एक को नाइन के साथ पेर नहीं करेंगे क्योंकि उसका डिफ्रेंस जो एट आता है जो एक इवन नमबर है ठीक है फिर टू के साथ नाइन पियर होगा बिल्कूल ठीक है ठीक है त्री के साथ तरी के साथ फूर हो जाएगा और बस तरी के साथ six भी होगा ठीक है आगे चलो और क्या हो सकता है बोलो five वाले कि फाइव के साथ फॉर भी हो जाएगा और फाइव के साथ 6 भी हो जाएगा बस तो यह इस तरीके से बन जाते हैं और यह हमें बताना था इसमें तो थार ने इसका डिफरेंस भी टू है तो इसे हम सैट बिल्डर फॉर्म में लिखते हैं तो कैसे लिखेंगे समुझ निवान विदी बताओ आर इक्वल टू ये लिखेंगे एक्स वाई ठीक है इस सच दैट एक्स माइनस वाई ठीक है ना इक्वल टू टू और एक्स व्लांग्स टू एसेट इसको पी कह रखा है इसने पी और इसको कह रखा है क्यू ठीक है ना ये तो पी है और ये क्यू है तो एक्स व्लांग्स टू पी एंड वाई बलांग्स टू क्यू एक्स तो हमने पी से लिया और वाई क्यू से तो इस तरह से ये लिख देंगे अजा इसको फिर यह कहा रहा है रोश्टर फॉर्म में रोश्टर फॉर्म कैसी है कि इनके पेर बना के लिख लेंगे हम ऐसे तो 5364 और 75 यह लिख लिए हमने यह रोश्टर फॉर्म होगी अच्छा इसमें और भी बताने हैं हमें इनके क्या और परिसर, डोमेन और रेंज, तो डोमेन क्या है इसका बताओ डोमेन तो इसका 5, 6, 7 है और रेंज क्या है इसकी 3, 4, 5 ये इसकी रेंज आगे निकल दे ठीक है तो ये इसमें आए जो है वो पेर ऐसे करने हैं कि A, B को डिवाइड करता है तो करो, बनाओ पहले अलिमेंट क्या होगा 1, 1 को डिवाइड करता है ठीक है, फिर 1, 2 को भी करेगा 3 को भी करेगा 4 को भी करेगा, 5 को भी करेगा और 6 को भी करेगा ठीक है ये होगे, इसके बाद 5 ना आए इसमें के लो पांच निया तूबांच नहीं लिखेंगे फैंप हम अठा देंगे ये ये इसमें नहीं लिखेंगे चलो कि wake up two in theland cook करता है तो 16 को रखता है ते दो pagिकर करेगा इसे भी लिखो भी याला भी लिखेंगे हम इस तो दो ने लिखो 33 लिखेंगे और 3-6 लिखेंगे ठीक है उसके बाद 4-4 लिखेंगे और 6-6 लिखेंगे अच्छा भी हमसे पूछता है इसमें यह तो रोश्टर रूप में लिख दिया R R का प्रांत बताओ तो प्रांत में यानि कि डोमेन ठीक है इसका डोमेन बताओ तो डोमेन में जो में पहले वाले एलिमेंट है तो सारे आरे हैं 1,2,3 बहुता है चार भी आरहा है 6 वन,2,3,4 और 6 यह तो हो गया हमारा डोमेन यह डोमेन है ठीक है और फिर पूछता है इसकी रेंज पूछ रहा है range of r range में जो element हमारे रखने पर आए हैं तो ये भी सारे आ रहे हैं तो range भी हमारी वही हो जाएगी one two three four six ये domain निकल गया range निकल गया और r का वो निकल गया तो देखो इसमें हम जो है जब pair करेंगे ने pair करके बनाना है इसने relation तो अपने आप बना के दिया ही था तो x के वेल रखेंगे जीरो यहाँ जीरो प्लस 5 कितना हो गया 5 एक pair हो गया फिर वन रखेंगे वन रखने पर वन प्लस 5 कितना हो गया 6 लेकिन अब यह भी तो ध्यान रखना है इसने दिया नहीं है ऐसा कुछ भी अच्छा टू रखने पर 7 यहां पर फिर 3 रखने पर 8 4 रखने पर 9 ठीक है 5 रखने पर 10 और बस 5 तक ही है तो ठीक है अब इसमें हमें बताना है डूमें इसका डूमें बताना है तो डूमें क्या होंगे यह जो पहले वाले नंबर के अलिमेंट है सारे लिए हमने तो डूमें यह हो जाएगा 0 1 2 3 4 और 5 और रेंज हो जाएगा हाँ यह रेंज हो जाएगी इसकी जो एलिमेंट आए है रखने पर जो आए है तो 5 आया है 6 7 8 9 और 10 यह हमारे आए हैं रेंज डूमें और रेंज तू और तू यहां पर टू अगर रखेंगे तो टू इसको रखा तो टू की क्यूब 8 हो गया और बनाओ क्या बनेगा थ्री थी रखने पर क्या आएगा यह 27 फॉर तो रखेंगे नि फाइव रख सकते हैं न क्योंकि फाइव प्राइम नंबर है तो फाइव और फाइव का कितना आगया 125 उसका क्यूब सिक्स नहीं रखेंगे सिक्स प्राइम नहीं है सेवन प्राइम है तो सेवन रखेंगे तो सेवन का क्यूब कितना हो गया 343 343 ठीक है फिर 8 प्राइम नहीं है 9 प्राइम नहीं है और बस 10 तक रखना ही दाम है ठीक है ना इसने बता रखिये पहले कि 10 से कम है इसमें नंबर ओफ ऐलिमेंट्स है 3 और इसमें नंबर ओफ ऐलिमेंट्स है 2 तो अगर A में 3 हैं या इस A में कहते हैं M है और इसमें N है तो इसमें relations की संख्या जो है वो formula है number of relations यह है 2 to the power M N M multiply N यह इसका formula है ठीक है ना कितने संबंद बन सकते हैं वो इस तरह से 2 की power M N तो यहां पर जैसे M की value 3 है और यहां N की value 2 है तो कितने हो जाएंगे इसमें 2 की power 3 multiply 2 यानि की 2 to the power 6 यह हो जाएंगे number of relations यह पता करना है Z क्या होता है बताओ Z integers का set है कौन सी होती है पूर्णांक संक्या है हाँ थोड़ा सा यह इसके बारे में भी जानकाई तुम्हें जरूर हो जानी चाहिए यह integers का set है 0, 1, 2, 3, 4 और इदर minus 1, minus 2, minus 3 इदर से ऐसे तो यह integers का set होता है पूर्णांक संक्या है इसमें plus minus 0 सारी होती है अब इसने relation set बनाया है और relation set बनाया है इस तरीके से कि a और b दोनो z से लेना है जैड का element है a और b यानि कि इसमें से लेना है इसने belongs to z का मतलब यह लिखा है इसमें से इस से अलग नहीं होने चाहिए यानि कि point वाले ना हो fraction वाले जो भिंड में होते हैं वो ना लिये जाए और उनका जो अंतर है के लिए सब्सक्राइब तो इसमें कोई भी अगर इंटीजर लेंगे तो उसका जो difference होगा वो एक integer ही होगा तो इसका मतलब है अब हमें इसमें r set नहीं बनाना बलकि क्या बताना है कि domain और range तो domain क्या होगा domain set domain set क्या होगा उसका बताओ प्रांत यह हो जाएगा सारा z set और range इसके element लेंगे तो इसके element निकलेंगे a minus b से ठीक है तो यह इस तरह से range जो है range set परीसर जो इसका परीसर है वो भी हमारा जैड ही होगा दोनों हमारे जैड ही निकलेंगे इंटीजर का दो इंटीजर को अगर घटाते हैं तो इंटीजर याता है निकल के कोई सा भी ले लो कितना भी बड़ा चाहिए कितना भी छोटा प्लस या माइनस कोई भी नंबर लोगे तो हमेशा डोमेन भी जैडी रहेगा और रेंज भी जैडी रहेगा झाल